बुंदेलखंड में जब जाकर के भाषण दे रहे हो खड़े होकर के, आप ही तो रेवड़ी जैसे शब्द प्रयोग कर रहे हो। और आज जब दूसरे पक्ष, विपक्ष के लोग जब आप पे सवाल खड़ा करें तब आपको तकलीफ होती है, तब आपको पीड़ा होती है। प्रधानमंत्री जी गांधी के देश से आया हूं, आपके ही देश में गांधी को गाली दी जाती है, उनका अपमान किया जाता है, न जाने क्या क्या उनको कहा जाता है, आपके मुंह में दही जम जाता है, आपके मुंह में फेविकोल लग जाता है, आपके मुंह से एक शब्द नहीं निकलता है और आप इतना ज्यादा डर जाते हो। तमाम सवाल जब आपके ऊपर खड़े होते हैं तब आप संसद भवन में खड़े होकर के लेटर जारी कर देते हो। अब यहां पर तुम ये शब्द नहीं बोल सकते, अब तुम वो शब्द नहीं बोल सकते, अब तुम जुमला जी भी नहीं बोल सकते। ये जो पंद्रह लाख रुपए की बात है, ये जुमला है, आपको भी पता है कि पंद्रह लाख रुपए आपकी जेब में नहीं आए। ये पॉलिटिकल जुमला होता है वोट को लेने के लिए। आप गृहमंत्री को उठाओ, जेल में डालो। फिर आपने संसद भवन में आप पोस्टर नहीं लेके खड़े हो सकते, आप किसी चीज का रोष व्यक्त नहीं कर सकते, आप किसी चीज पे आपत्ति दर्ज नहीं कर सकते। भैया लोकतंत्र के मंदिर में लगा दरवाजा बंद करो, सिटकनी डालो, ताला लगाओ, बंद कर दो, लोकतंत्र खत्म कर दो। क्या जरूरत है फिर देश की? बोल दो कि देश में अब से इलेक्शन नहीं होंगे, इस देश का अकेला एक मैं ही राजा हूं, जो मैं बोलूंगा वो तुमको सुनना पड़ेगा। हम
लेकिन एक तरफ देख रहे हैं कि मर्यादा की बात की जा रही है कि मर्यादा और गरिमा को संसद के अंदर रखना है, दूसरी तरफ संसद के बाहर राष्ट्रपिता को इस तरीके से कोसना और इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल करना, आखिर इनके पीछे का क्या मोटिव लगता है?
मैं इसका सवाल सीधे इस समय देश का सबसे बड़ा मुखिया, इस देश का सबसे बड़ा जिम्मेदार व्यक्ति प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से पूछने जा, पूछना चाहता हूं। आप जब देश में जाते, विदेश में जाते हैं, तब आप कहते हैं कि मैं गांधी से, गांधी के देश से आया हूं, तब आप कहते हैं मैं बुद्ध के देश से आया हूं। आप यहां बुद्ध के ही संकेत, बुद्ध के ही संदेश देने वाले प्रतीकों को बदल देते हो। आप कहते हो गांधी के देश से आया हूं, आपके ही देश में गांधी को गाली दी जाती है, उनका अपमान किया जाता है, न जाने क्या क्या उनको कहा जाता है, आपके मुंह में दही जम जाता है, आपके मुंह में फेविकोल लग जाता है, आपके मुंह से एक शब्द नहीं निकलता है और आप इतना ज्यादा डर जाते हो। तमाम सवाल जब आपके ऊपर खड़े होते हैं तब आप संसद भवन में खड़े होकर के लेटर जारी कर देते हो। अब यहां पर तुम ये शब्द नहीं बोल सकते, अब तुम वो शब्द नहीं बोल सकते, अब तुम जुमला जी भी नहीं बोल सकते। अरे जुमला जी भी कौन बोलता था? ये जुमला जी भी हमने थोड़ी बोला, देश की जनता ने थोड़ी बोला, ये तुमने ही पंद्रह लाख रुपए का जुमला दिया। और इस जुमले को स्पष्ट किसने किया? आपके गृहमंत्री ने किया। उन्होंने टीवी के सामने न्यूज एटीन पे आकर के बोला कि देखिए ये जो पंद्रह लाख रुपए की बात है, ये जुमला है, आपको भी पता है कि पंद्रह लाख रुपए आपकी जेब में नहीं आए, ये पॉलिटिकल जुमला होता है वोट को लेने के लिए। आप गृहमंत्री को उठाओ, जेल में डालो। फिर ये आपने ही तो किया, आपने ही तो देश में ऐसे तमाम काम किया जिसकी वजह से आपको नाम मिले। आज उन्हीं नामों से आपको डर, डर लगता है। ये तो मैंने इतिहास जो पढ़ा है हिटलर का, उस हिटलर की किताब में यह लिखा है कि जब जब तानाशाह को डर लगता है वो हर एक उस चीज पर बैन लगाता है जिससे उसी की छवि को नुकसान होता हो, जिससे उसके कल कारनामे उसके कलगोरख धंधे का पर्दाफाश होता हो, उन हर चीज पर वो बैन लगा देता है। आज आपने संसद भवन में आप पोस्टर नहीं लेके खड़े हो सकते, आप किसी चीज का रोष व्यक्त नहीं कर सकते, आप किसी चीज पे आपत्ति दर्ज नहीं कर सकते। भैया लोकतंत्र के मंदिर में लगा दरवाजा बंद करो, सिटकनी डालो, ताला लगाओ, बंद कर दो, लोकतंत्र खत्म कर दो। क्या जरूरत है फिर देश की? बोल दो कि देश में अब से इलेक्शन नहीं होंगे, इस देश का अकेला एक मैं ही राजा हूं, जो मैं बोलूंगा वो तुमको सुनना पड़ेगा। हम किसी का विरोधाभास भरा हुआ शब्द नहीं सुन सकते। क्यों भाई? आप जब प्रधानमंत्री नहीं थे आप नहीं बोलते थे क्या? आप जब विपक्ष में थे आप नहीं बोलते थे क्या? और आज जिन राज्यों में आपकी सरकार नहीं है वहां जब आप जाते हो चुनाव लड़ने के लिए आप नहीं बोलते हो क्या? और तो छोड़िए, जब आपने कहा कि असंसदीय शब्द मंचों पर खड़े होकर के नहीं बोले जाएंगे, आप आज ही बुंदेलखंड में जब जाकर के भाषण दे रहे हो खड़े होकर के, आप ही तो रेवड़ी जैसे शब्द प्रयोग कर रहे हो। और आज जब दूसरे पक्ष विपक्ष के लोग जब आप पे सवाल खड़ा करें तब आपको तकलीफ होती है, तब आपको पीड़ा होती है। प्रधानमंत्री जी, ये देश की जनता जिसने आपको वोट दिया, जब आपको वोट लेने होते हैं तब आप जाकर के ऐसे शब्दों का प्रयोग कर देते हो, और जब वो वोट देकर के आपको पहुंचा दें, सुरक्षित कर दें, उसके बाद आपको तकलीफ करने होने लग जाती है।
तो क्या लगता है कि संसद के अंदर और संसद के बाहर अलग अलग शिष्टाचार बांटने का काम किया?
अरे संसद के अंदर हो चाहे संसद के बाहर हो, ये इस तरीके से तानाशाही रवैया ये देश स्वीकार नहीं करेगा। ये देश जर्मनी नहीं है, ये देश तालिबान नहीं है, ये देश अफगानिस्तान नहीं है। यहां लोकतंत्र है और लोकतंत्र देश के लोगों से बनता है। देश के लोग ही सरकार चुनते हैं और देश के लोग ही सरकार गिराते हैं। अंतोगत्ता इस सरकार की चाबी, सरकार नामक ताले की चाबी देश की जनता के पास होती है। और जब तक इस देश में जनता रहेगी, अब किसी दिन तुम जनता ही खत्म कर दो फिर तो कोई बात नहीं, फिर आप अकेले यहां जो है राजा बनकर रह सकते हो, फिर तो कोई तकलीफ नहीं होगी आपको।